नमस्कार साथियों, इस वीडियो में हम राजस्थान सरकार के गृह विभाग द्वारा 31 दिसंबर तक जो नई कोरोना गाइडलाइन जारी की गई है उसके बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे कि अभी स्कूल और Coaching संस्थाएं कब खुलेंगे, उन सब की विस्तृत जानकारी के बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। साथ में किन ज़िलों में कर्फ्यू रहेगा उसके बारे में भी मैं जानकारी आपको दूंगा और साथ में नई जो गाइडलाइन है उसमें क्या कहा गया है उन सब की विस्तृत चर्चा हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि इस प्रकार की अपडेट्स का समय समय पर आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि राजस्थान गृह विभाग द्वारा उनतीस नवंबर को जो नई कोरोना गाइडलाइन जारी की गई है वो एक दिसंबर से लेके इकतीस दिसंबर तक के लिए जारी की गई है। और इसमें कहा गया है कि अभी Coaching संस्थाएं और स्कूलों को अभी खोलने की अनुमति नहीं दी गई है, जिसके बारे में मैं आपको इस पीडीएफ में बताऊंगा। देखो दोस्तों, इसके अंदर बताया गया है कि कोरोना के बढ़ते मामलों की वजह से राजस्थान के अंदर अभी जन आंदोलन प्रारंभ करने की समय की मांग है कि कोरोना को लेकर कोरोना के विरुद्ध जन आंदोलन करने की आवश्यकता है, जिसमें सभी लोगों को अपनी भागीदारी निभानी है। साथ में कोरोना की रोकथाम के लिए राजस्थान सरकार पूरी तरीके से सख्ताई बरत रही है। साथ में इसमें यह भी बताया गया है कि जो कंटेनमेंट जोन है उनमें किसी भी प्रकार की ढिलाई बरतने या छूट की अनुमति नहीं की है। इसमें देख सकते हो दोस्तों आप कि जो कंटेनमेंट जोन्स में किसी भी प्रकार की छूट की अनुमति नहीं दी गई है। साथ में इसमें यह भी बताया गया है कि तेरह ज़िले ऐसे हैं जहां पर अभी प्रतिबंध लगाया गया। आप देख सकते हो यहां पर दोस्तों कि तेरह ज़िले ऐसे हैं, कोटा, जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, उदयपुर, अजमेर, अलवर, भीलवाड़ा, नागौर, पाली, टोंक, सीकर और गंगानगर। इन ज़िलों के अंदर कोविड के बढ़ते मामलों की वजह से रात्रि आठ बजे से सुबह छः बजे तक कर्फ्यू रहेगा। साथ में जो बाज़ार है वो भी शाम को सात बजे बंद कर दिया जाएगा। इसके अलावा स्कूल और कोचिंगों को लेकर जो बात कही गई है उसके बारे में हम चर्चा करते हैं कि कंटेनमेंट जोन से जो बाहर है, बाहर के क्षेत्रों के अंदर क्या कहा गया है कि जो स्कूल और Coaching संस्थाएं हैं, राज्य सरकार द्वारा ये निर्णय लिया गया है कि विद्यार्थियों के लिए एवं नियमित कक्षा गतिविधियों के लिए सभी विद्यालयों, महाविद्यालयों, शैक्षिक और Coaching संस्थाओं आदि दिनांक 31 दिसंबर तक बंद रहेगी। यानी कि इसमें साफ लिखा गया है कि 31 दिसंबर तक बंद रहेगी। यद्यपि इनमें किस प्रकार की छूट दी गई है उसके बारे में हम बात करते हैं। इसमें कहा गया है कि ऑनलाइन और डिस्टेंसिंग लर्निंग जारी रहेगी, कि आप ऑनलाइन ऑनलाइन के माध्यम से आप अपनी पढ़ाई को सुचारू रूप से जारी रखें और उसके द्वारा प्रोत्साहित करें। साथ में ये भी कहा गया है कि विद्यालय में ऑनलाइन अध्यापन और टेली काउंसलिंग संबंधी कार्यों के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी मानक संचालन प्रक्रिया के अनुसार 50 प्रतिशत शैक्षिक एवं अशैक्षिक स्टाफ को स्कूल में बुलाया जा सकता है। यानी कि स्कूल में अभी केवल 50 प्रतिशत जो शिक्षक हैं उन्हीं को बुलाया जा सकता है। साथ में इसमें यह भी कहा गया है कि कक्षा नौ से बारह, कक्षा नौ से बारह केवल उन्हीं क्षेत्रों में जो कंटेनमेंट जोन से बाहर है उनके बारे में बात की गई है कि कक्षा केवल कंटेनमेंट जोन से बाहर के विद्यालय में कक्षा नौ से बारह तक के विद्यालय विद्यार्थियों को स्वैच्छिक रूप से विद्यालय जाकर अपने अध्यापकों से मार्गदर्शन प्राप्त करने की अनुमति होगी, लेकिन ऐसा करने से पूर्व विद्यार्थियों को माता-पिता और अभिभावकों से लिखित सहमति प्राप्त करना आवश्यक होगा। दोस्तों, इसमें साफ लिखा है कि विद्यालय जाने से पहले माता-पिता और अभिभावकों से सहमति पत्र प्राप्त करके ही जा सकते हैं। हालांकि इसमें विद्यार्थी मार्गदर्शन के लिए जा सकते हैं और कुछ अपनी डाउट्स पूछने के लिए जा सकते हैं। हालांकि कक्षाएं लगाने की अनुमति नहीं दी गई है इसके अंदर। तो दोस्तों, ये थी नई जो गाइडलाइन 31 दिसंबर तक जारी हुई है उसके बारे में। और इस गाइडलाइन के अंदर अभी Sinema Hall और खेल कूद जैसे कार्यक्रम करवाने की अनुमति नहीं दी गई है, Sinema Hall भी नहीं खोले जा सकते। तो इसलिए जो नई गाइडलाइन है उसका आप भी पालन कीजिए। साथ में सर्दी के बढ़ते माहौल की वजह से कोरोना बढ़ रहा है, इसलिए आप सभी से ये आपके सभी का कर्तव्य बनता है कि आप डिस्टेंसिंग का पालन करें और साथ में बिना मास्क के बाहर ना निकले। थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।